कि अच्छा पर्फॉर्मंस हमको दे सकते हैं कि अच्छा पर्फॉर्मंस हमको दे सके बेडरूम में स्टैमिना टिक सके या इरेक्शन का प्रॉब्लम जो है वो भी स्वाल हो सके क्या है कि अक्सर 40-45 साल के बाद में एक तो बहुत ज्यादा स्ट्रेस एंग्जाइटी डिपरेशन चिंता फिर बाद में टेस्ट्रोस्टेरान लेवल का कम होना इंट् सेक्स के उपर पड़ता है यही बहुत जादा तनाव है तो नीन कम होती है खाना बराबर खाते नहीं तो उसका भी असर होता है पैसालीच बचास के उमर में धन्दा सेट हो रहा है तो एक्शरसाइज करने के लिए टाइम नहीं है तो ऐसे इसमें फिर सेक्सलाइब के ऊप तर्बूस तर्बूस खाने से ब्लेड में हमारा नाइट्रिक ऑक्साइड बहुत जादा बढ़ता है और आपको यह पता है कि नाइट्रिक ऑक्साइड से जो अर्टिरियोल्स है मतलब ब्लड वेसल जो है वो मूटी होती है खुर अंदर घुसता है और पेनिस में कट्रोता बहुचा दाती है तो इसलिए तर्बूस का सेवन जरूर करें अपने खाने में तर्बूस लाए नंबर एक नंबर दो संत्रा एक संत्रा आप रोश खाते है संत्रा जो है न वह विटामीन से में भरपूर है एंटी ऑक्सिदेंट से भरा हुआ है तो संत्रा आप खाते हैं तो उससे भी बहुत ज्यादा फायदा आपको स्टैमिना बढ़ाने के लिए हो जाएगा नंबर तीन जो है वह है केला एक केला रोज वन बनाना पर दे केल सेक्षिल ड्राइव ज्यादा बढ़ती है और स्टैमिना जो है अच्छा ठीकता है तो एक केला रोज खाना है और चाथा जो है वह अनार जो है उससे ब्लेड शेकुलेशन बहुत अच्छा बढ़ता है बाडी का और ब्लेड शेकुलेशन पनिस में बढ़ता है और लेंगे इसक्षिल डिजायर बढ़ते हैं और सब बल लेवल होता है परफॉर्मंस का इश्यू 45-50 साल के बाद में ज्यादा इसलिए आता है कि परफॉर्मंस मतलब इरेक्षन का प्रॉब्लम था ही और उसमें एडिशन प्रॉब्लम ही हो जाता है कि अभी जल्द निकल जाता है और और फिर खुश ने रहता है फिर जगड़ जंजट चलो जाते है जल्दी निकल जाता है करके और समाधनी नहीं है वह समाधनी नहीं है तो दूसरे बार तैयर नहीं होती बोले यह आते है कुछ तबी करते हैं निकल जाते है और मुझे तो कुछ मज़ा आता ही नहीं है दू प्रफेशनल हेल्प लेना काउंसिलिंग करना फिट रहना अच्छे एग्जरसाइग 40 मिनिट की रोच अच्छे नीन आप लेते हैं तो तंबाकू शराब का सेवन नहीं बैलन्स डायेट और यह चार फल रोच यह करते हैं तो आपका परफॉर्मस जो है वह एकदम बहुत कर दो दो झाल झाल